दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं Tiger Nageswara Rao मूवी के पाँच दिनों की box office collection के बारे में बात करने वाले हैं और साथ ही बात करेंगे leo movie की छः दिनों की box office collection के बारे में बात करने वाले हैं और बात करेंगे इन दोनों मूवी में से कौन सी मूवी ज़्यादा कमाई कर रही है और कौन सी मूवी ने बाजी मार ली है, कौन सी मूवी रह चुकी है पीछे, इन सब के बारे में बात करने वाले हैं। अगर आप लोग भी daily box office collection video देखना पसंद करते हैं तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा। तो चलिए आप सबसे पहले बात कर लेते हैं Tiger Nageswara Rao मूवी के बारे में। तो Tiger Nageswara Rao मूवी को आज रिलीज हुए पाँच दिन हो चुकी है और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर अभी भी डिसेंट कलेक्शन कर रही है। ऐसे में देखने वाली बात होगी कि ये मूवी आगे आने वाले दिनों में और कितने करोड़ की कमाई कर सकती है और बॉक्स ऑफिस पर हिट हो जाएगी या फिर नहीं। आप लोगों को क्या लगता है? आप लोगों ने इस मूवी को हिंदी में जाके सिनेमाघरों में देख लिया है या फिर नहीं? आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। ये मूवी एक डिसेंट कलेक्शन कर रही है लगातार। अब ऐसे में देखने वाली बात होगी कि ये मूवी आगे आने वाले दिनों में और कितने करोड़ की कमाई कर पाती है और बॉक्स ऑफिस पर हिट हो पाती है या फिर नहीं। तो चलिए अब बात कर लेते हैं इस मूवी की स्टार कास्ट की। तो इस मूवी की स्टार कास्ट में देखने को मिलने वाले रवि तेजा के साथ नूपुर सेनन देखने को मिलने वाली है। बात करें इस मूवी के बजट की तो इस मूवी का बजट लगभग 50 करोड़ के आसपास था और इस मूवी को लगभग 1500 स्क्रीन पर रिलीज किया गया था सिनेमाघरों में वर्ल्ड वाइड। और इस मूवी को तेलुगु, तमिल, मलयालम, कन्नड़ा के साथ इस मूवी को हिंदी में भी रिलीज किया गया था पैन इंडिया लेवल पर। और आज इस मूवी को रिलीज हुए पाँच दिन हो चुकी है और अभी भी ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक डिसेंट कलेक्शन कर रही है। ऐसे में देखने वाली बात होगी कि ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर क्या कमाल कर पाती है और बॉक्स ऑफिस पर क्या रिकॉर्ड बना पाती है। आप लोगों को क्या लगता है? आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। जहां इस मूवी का बजट है 50 करोड़ और अभी तक इस मूवी ने जिस तरह की कलेक्शन करके दिखाई है उस हिसाब से देखा जाए तो ये मूवी एक डिसेंट कलेक्शन कर चुकी है। अब ऐसे में देखने वाली बात होगी कि ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर हिट हो जाती है या फिर सुपर हिट। आप लोगों को क्या लगता है? आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। तो चलिए अब बात कर लेते हैं इस मूवी के तीन दिनों के ऑफिशियल कलेक्शन के बारे में बात कर लेते हैं। इस मूवी के तीन दिनों की ऑफिशियल कलेक्शन निकल कर आ चुकी है। इस मूवी ने तीन दिनों में टोटल इंडिया नेट कलेक्शन कर लिया है चौदह करोड़ छियासठ लाख। जहां आप बात कर लेते हैं इस मूवी के तीन दिनों के इंडिया ग्रोस कलेक्शन की, तो इस मूवी ने तीन दिनों में इंडिया ग्रोस कलेक्शन कर लिया है सोलह करोड़। जहां बात करें इस मूवी की ओवरसीज की कलेक्शन की, तो इस मूवी ने तीन दिनों में ओवरसीज से कलेक्शन कर लिया दो करोड़। जहां आप बात कर लेते हैं इस मूवी की तीन दिनों की वर्ल्ड वाइड कलेक्शन की, तो इस मूवी ने तीन दिनों में वर्ल्ड वाइड कलेक्शन कर लिया है उन्नीस करोड़। अब बात कर लेते हैं इस मूवी के चौथे दिन के इंडिया नेट कलेक्शन की, तो इस मूवी ने चौथे दिन पर इंडिया नेट कलेक्शन कर लिया था तीन करोड़ पचहत्तर लाख। और इस मूवी ने चार दिनों में टोटल इंडिया नेट कलेक्शन कर लिया उन्नीस करोड़ तीन लाख। जहां आप बात कर लेते हैं इस मूवी की चार दिनों की वर्ल्ड वाइड कलेक्शन की, तो इस मूवी ने चार दिनों में वर्ल्ड वाइड कलेक्शन कर लिया है लगभग इक्कीस करोड़ के आसपास। अब बात कर लेते हैं इस मूवी की पांचवें दिन की कलेक्शन की, आज की कलेक्शन की, तो आज के दिन पर जिस तरह की ऑक्यूपेंसी देखने को मिल रही है और जिस तरह से एडवांस बुकिंग हुई है उस हिसाब से देखा जाए तो आज के दिन पर ये मूवी लगभग तीन करोड़ पचास लाख का इंडिया नेट कलेक्शन कर सकती है। ये कलेक्शन अभी अर्ली एस्टिमेट कलेक्शन है, ऑफिशियल कलेक्शन अभी आना बाकी है। आप लोगों को क्या लगता है ये मूवी आगे आने वाले दिनों में कितने करोड़ की कमाई कर सकती है, जहां इस मूवी का बजट 50 करोड़ है और इस मूवी ने अभी तक वर्ल्ड वाइड कलेक्शन कर लिया लगभग 21 से 22 करोड़ के आसपास। ऐसे में देखने वाली बात होगी ये मूवी 50 करोड़ से ज़्यादा की कमाई कर पाती है और बॉक्स ऑफिस पर हिट हो पाती है या फिर नहीं। आप लोगों को क्या लगता है ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर हिट हो जाएगी या फिर हो जाएगी फ्लॉप? अब बात कर लेते हैं leo movie के box office collection के बारे में बात कर लेते हैं। इससे पहले बात कर लेते हैं leo movie के बारे में। तो leo movie ने बॉलीवुड हो या फिर साउथ हो, सभी मूवी के रिकॉर्ड तोड़ने के बाद अब नया रिकॉर्ड बनाने जा रही है। अब ऐसे में देखने वाली बात होगी कि ये मूवी कौन सी नया रिकॉर्ड बना पाती है और बॉक्स ऑफिस की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर मूवी बन पाती है या फिर नहीं। आप लोगों को क्या लगता है ये मूवी आगे आने वाले दिनों में सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली मूवी बन पाएगी या फिर नहीं? आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। जहां तमिल सिनेमा में देखा जाए तो तमिल सिनेमा की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली मूवी बन गई है। अब आप लोगों को क्या लगता है ये मूवी इंडियन सिनेमा के भी सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली मूवी बन पाएगी या फिर नहीं? आप लोगों को क्या लगता है आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। leo movie ने पहले दिन पर ही सभी मूवी के रिकॉर्ड तोड़ते हुए एक नया रिकॉर्ड बना दिया है। अब ऐसे में देखने वाली बात होगी कौन सी मूवी ऐसी आने वाली है जो leo movie की रिकॉर्ड तोड़ने वाली है। आप लोगों को क्या लगता बॉलीवुड से ऐसी कौन सी मूवी आने वाली है जो इस मूवी का रिकॉर्ड तोड़ने वाली है? और आप लोगों को क्या लगता है और साउथ में से भी कोई मूवी ऐसी आने वाली है जो इस मूवी का रिकॉर्ड तोड़ देगी? आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। ऐसे तो रिकॉर्ड तो टूटने के लिए बनती है। आप लोगों को क्या लगता है इस मूवी का रिकॉर्ड कौन सी मूवी तोड़ने वाली है? आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। तो चलिए आप बात कर लेते हैं इस मूवी की स्टार कास्ट की। तो इस मूवी की स्टार कास्ट में देखने को मिलने वाले thalapathy vijay, त्रिशा कृष्णन, संजय दत्त, अर्जुन सरजा देखने को मिलने वाले इस मूवी में। बात करें इस मूवी की बजट की तो इस मूवी का बजट लगभग 300 करोड़ के आसपास था और इस मूवी को लगभग 2500 स्क्रीन पर रिलीज किया गया था सिनेमाघर में वर्ल्ड वाइड। और इस मूवी को तेलुगु, तमिल, मलयालम, कन्नड़ा के साथ ही इस मूवी को हिंदी में भी रिलीज किया गया है पैन इंडिया लेवल पर। और इस मूवी ने पांचों लैंग्वेज में अच्छी कमाई करके एक नया रिकॉर्ड बना दिया है। अब ऐसे में देखने वाली बात होगी कि ये मूवी आगे आने वाले दिनों में और क्या कमाल कर पाती है बॉक्स ऑफिस पर और इंडियन सिनेमा की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली मूवी बन पाती है या फिर नहीं। आप लोगों को क्या लगता है आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। तो चलिए आप बात कर लेते हैं इस मूवी के चार दिनों की ऑफिशियल कलेक्शन के बारे में बात कर लेते हैं। इस मूवी के चार दिनों की ऑफिशियल कलेक्शन निकल कर आ चुकी है। तो चलिए आप सबसे पहले बात कर लेते हैं इस मूवी की चार दिनों की टोटल इंडिया नेट कलेक्शन की। तो इस मूवी ने चार दिनों में टोटल इंडिया नेट कलेक्शन कर लिया है एक सौ चौहत्तर करोड़। जहां आप बात कर लेते हैं इस मूवी की चार दिनों की इंडिया ग्रोस कलेक्शन की, तो इस मूवी ने चार दिनों में इंडिया ग्रोस कलेक्शन कर लिया है दो सौ चार करोड़ पचासी लाख। जहां आप बात करें इस मूवी के चार दिनों की ओवरसीज की कलेक्शन की, तो इस मूवी ने चार दिनों में ओवरसीज से कलेक्शन कर लिया है 150 करोड़। जहां आप बात कर लेते हैं इस मूवी की चार दिनों की वर्ल्ड वाइड कलेक्शन की, तो इस मूवी ने चार दिनों में वर्ल्ड वाइड कलेक्शन कर लिया है तीन करोड़। जहां आप बात कर लेते इस मूवी के पांचवें दिन की कलेक्शन की, तो इस मूवी ने पांचवें दिन पर तमिलनाडु से ग्रोस कलेक्शन कर लिया 26 करोड़, केरला से ग्रोस कलेक्शन कर लिया 7 करोड़ और इस मूवी ने कर्नाटका से ग्रोस कलेक्शन कर लिया है 3 करोड़ और इस मूवी ने आंध्र प्रदेश से 2 करोड़ 50 लाख का ग्रोस कलेक्शन कर लिया है। जहां बात करें इस मूवी की हिंदी ग्रोस कलेक्शन की, तो इस मूवी ने हिंदी में ग्रोस कलेक्शन कर लिया है 2 करोड़ 50 लाख। जहां आप बात करें इस मूवी के पांचवें दिन की टोटल इंडिया नेट कलेक्शन की, तो इस मूवी ने पांचवें दिन पर टोटल इंडिया नेट कलेक्शन कर लिया है 35 करोड़। जहां आप बात कर लेते इस मूवी की पांचवें दिन की इंडिया ग्रोस कलेक्शन की, तो इस मूवी ने पांचवें दिन पर इंडिया ग्रोस कलेक्शन कर लिया है 41 करोड़। जहां आप बात कर लेते इस मूवी की पांचवें दिन की वर्ल्ड वाइड कलेक्शन की, तो इस मूवी ने पांचवें दिन पर वर्ल्ड वाइड कलेक्शन कर लिया है लगभग 50 से 55 करोड़ के आसपास। अब बात कर लेते इस मूवी के छठवें दिन की कलेक्शन की, आज की कलेक्शन की, तो आज के दिन पर जिस तरह की ऑक्यूपेंसी देखने को मिल रही है और जिस तरह से एडवांस बुकिंग हुई है उस हिसाब से देखा जाए तो आज के दिन पर यह मूवी लगभग 40 करोड़ का इंडिया नेट कलेक्शन कर सकती है। ये कलेक्शन अभी अर्ली एस्टिमेट कलेक्शन है, ऑफिशियल कलेक्शन अभी आना बाकी है। आप लोगों को क्या लगता है ये मूवी आगे आने वाले दिनों में और कितने करोड़ की कमाई करने वाली है और इंडियन सिनेमा की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली मूवी बन जाएगी या फिर नहीं? अभी तक तो इस मूवी ने बॉलीवुड हो या फिर साउथ हो सभी मूवी की रिकॉर्ड तोड़ ही चुकी है। जहां पठान की बात करें या फिर जवान की, इन सभी मूवी के रिकॉर्ड तो तोड़ चुकी है पहले दिन पर वर्ल्ड वाइड कलेक्शन के मामले में। आप देखते हैं ये movie life time world wide collection के मामले में सभी मूवी की रिकॉर्ड तोड़ पाती है या फिर नहीं, आप लोगों को क्या लगता है? और आप लोगों को leo movie कैसे लगी ये भी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। और leo movie को देखने के लिए कितने एक्साइटेड थे आप लोग? अगर आप लोग भी daily box office collection video देखना पसंद करते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन कॉल पर सेलेक्ट कर लीजिएगा ताकि हमारे सब वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले मिल सके। तो चलिए दोस्तों, आप लोगों से बहुत जल्द मिलते हैं और एक नए वीडियो में।